हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत बेहतर होंगे। अगर आप सब लोग क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं और स्पेशली आप सब लोग ह्यूमैनिटीज या फिर Commerce के बच्चे हैं, तो आप सब लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सब लोग के साथ में डिस्कस करने वाला हूं कि class eleventh twelfth economic subject के लिए कौन-कौन सी बेस्ट बुक रहने वाली है, आप लोगों को कौन-कौन सी बुक्स को रेफरेंस के तौर पर यूज़ करना चाहिए। बच्चे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं कि सर क्या एनसीईआरटी को अपन लोग फॉलो कर सकते हैं, एनसीईआरटी को अच्छी तरह से कर सकते हैं, एनसीईआरटी अगर अच्छी तरह से करेंगे मैक्रो Economics की या फिर माइक्रो Economics की, तो क्या हम सब लोग ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, या फिर हम लोग को किसी रेफरेंस बुक को जरूर फॉलो करना चाहिए ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने के लिए। तो यही कुछ क्वेश्चंस है जिनका आंसर्स आप सब लोगों को इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर मैं क्लास इलेवेंथ की बात करता हूं या फिर मैं अगर क्लास ट्वेल्थ की बात करता हूं, तो क्लास इलेवेंथ CBSE के पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर बात की जाए तो क्लास इलेवेंथ के अंदर दो किताबें आप लोग को पढ़नी पड़ती है। एक आपके पास माइक्रो Economics रहती है और दूसरी किताब आपके पास स्टैटिस्टिक्स फॉर Economics रहती है। वहीं पर अगर मैं क्लास ट्वेल्थ की बात करता हूं तो क्लास ट्वेल्थ के अंदर आपको दो किताबें पढ़नी पड़ती है। वहां पर भी कौन कौन सी, एक मैक्रो Economics है और दूसरी किताब आपके पास इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की रहती है, जिसे कि आईईडी बोला जाता है। तो आज का टॉपिक रहेगा कि कौन-कौन सी बेस्ट किताबें रहेगी आप लोग को क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए CBSE वाले बच्चों के लिए, राइट। तो क्या लिखा गया है यहाँ पर, mastering economics at the CBSE class eleventh and twelfth level require a solid foundation in both micro economics and macro economics. अच्छा, यहाँ पर क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में क्यों बोला गया ऐसा कि माइक्रो Economics और मैक्रो Economics के ऊपर ज्यादा ध्यान देना है, क्योंकि जब आप सीयूटी का पेपर देंगे तो सीयूटी के पेपर के अंदर माइक्रो Economics और मैक्रो Economics दोनों ही आती हैं, तो दोनों ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इसलिए जरूरी है आप सब लोगों का कि माइक्रो और मैक्रो की फाउंडेशन आप लोग बहुत अच्छी कर लें अपनी, क्योंकि जितनी बेहतर आप लोग की फाउंडेशन होगी उतना बेहतर ही आप सब लोग ग्रो कर पाएंगे, या फिर आप सब लोग उतने बेहतर तरीके से सारे के सारे सब्जेक्ट्स को, सारे के सारे टॉपिक्स को अच्छी तरह से समझ पाएंगे। These recommended textbook provide comprehensive coverage and build critical thinking skills, right? Critical, अब आप लोगों को पता है कि आपका जो CBSE का पेपर जो है CBSE का, वो भी कैसे होने वाला है, आप लोगों का क्रिटिकल बेस्ड होने वाला है। अब आप लोगों को जो भी आप लोगों ने समझा है उसको आप लोग रियल लाइफ के अंदर कैसे अप्लाई कर पाते हैं, उससे रिलेटेड आपका पूरा का पूरा पेपर ये रहेगा। अगर मैं इंट्रोडक्टरी माइक्रो Economics की किताब की बात करूं तो माइक्रो Economics और मैक्रो Economics एक ऐसा सब्जेक्ट एरिया है जिसको आप एनसीईआरटी से नहीं करते, कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं? ऐसा नहीं है कि एनसीईआरटी के अंदर पूरा की पूरी चीज़ों को बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया गया, लेकिन आप सब लोगों को समझने में दिक्कत आएगी उसके अंदर, तो उसके लिए आप लोगों को टीचर्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो रेफरेंस बुक की अगर मैं बात करता हूं तो रेफरेंस बुक के लिए आप टी आर जैन सर की किताब को फॉलो कर सकते हैं। कई बोलते हैं कि संदीप गर्ग सर की किताब को भी फॉलो किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है, लेकिन मुझे जो ज़्यादा बेहतर मैं जो देख पाता हूँ किताब, वो टी आर जैन किताब ज़्यादा बेहतर है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर ज़्यादा बेहतर तरीके से चीज़ों को क्या किया गया है, एक्सप्लेन किया गया है, एक एक लाइन बाय लाइन चीज़ों को बताया गया है। तो दोनों ही किताबें अपने लेवल पर बेस्ट है, लेकिन टी आर जैन रिकमेंडेड है। अब इसके अंदर क्या-क्या टॉपिक्स आप लोग पढ़ते हैं, जैसे कि डिमांड और supply analysis, analysis, theory of production, market structure, right, ये सारे के सारे कुछ टॉपिक्स आप लोग को वहां पर देखने के लिए मिलते हैं।
मैक्रो Economics की अगर मैं बात करता हूं तो again macro economics class twelfth के अंदर है, माइक्रो Economics वहीं पर क्लास इलेवंथ के अंदर है। तो क्लास ट्वेल्थ की अगर बात की जाए तो मैक्रो Economics के अंदर भी टी आर जैन सर की किताब को आप लोगों को फॉलो करना है, right. National income accounting, monetary and fiscal policies, balance of payment, ये कुछ उसके अंदर यूनिट्स हैं जो आप लोगों को पढ़नी पड़ती है और इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में आप सब लोग पढ़ सकते हैं, राइट। इसके बाद ये भी डिस्कशन करेंगे कि Commerce अड्डा आप लोगों को किस तरह से मदद करने वाला है आपके जो ये ड्रीम है किसी भी बेहतर कॉलेज के अंदर जाने का, या फिर आपका ड्रीम है ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने का, तो हम लोग आपकी किस तरह से मदद करेंगे उसके बारे में भी बात करूंगा। फिर आता है Indian economic development by NCERT, right. तो इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए आप एनसीईआरटी फॉलो कर सकते हैं और इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए एनसीईआरटी ही फॉलो करनी चाहिए। यहां पर मैं किसी स्टैंडर्ड बुक को आप लोग को रेफर नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगेन अगर करना चाहते हैं तो टी आर जैन सर की किताब आप लोग के लिए बेहतर रहेगी। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग एनसीईआरटी से इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट को ज्यादा बेहतर तरीके से किया जा सकता है, जहां पर हम लोग इकोनॉमिक रिफॉर्म, सेक्टरल डेवलपमेंट और सोशल इंडिकेटर्स, कुछ इस तरह के टॉपिक्स को डिटेल में वहां पे पढ़ते हैं। Statistics for economics by T R Jain sir, again class eleventh का टॉपिक, कौन सी किताब फॉलो करनी है, टी आर जैन सर की किताब को फॉलो कर लीजिएगा। स्टैटिस्टिक्स फॉर Economics के लिए बेहतरीन है, बेस्ट है। कुछ चैप्टर्स उसमें आपको देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि data collection, data presentation, data analysis, data representation, ये कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के तौर पर वहां पर आप सब लोगों को स्टैट्स के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। Economics स्टैट्स के बिना अधूरी है, तो स्टैट्स पहले अच्छी तरह से समझिएगा, क्योंकि स्टैट्स वैलिडेट करने का काम करता है जो भी आप Economics के अंदर टॉपिक्स को पढ़ते हैं उनको, राइट। अब बात करते हैं कि सर ये किताबें दिखती कैसे हैं। अगर मैं किताब को परचेज करने जाऊं मार्केट के अंदर तो मैं क्या बोलूंगा कि सर कैसी किताब दे दो, कैसी, मुझे पता तो होना चाहिए। तो अगर मैं बात करूं, अगर क्लास इलेवेंथ की रेफरेंस बुक्स की बात करता हूं तो दो यूनिट आप लोगों को पढ़नी है या फिर दो बुक्स आपके पास है। एक आपके पास इंट्रोडक्टरी माइक्रो Economics है और दूसरा स्टैटिस्टिक्स फॉर Economics है। तो उनका कवर कुछ ऐसा दिखता है या दिखता था, हो सकता है थोड़ा सा अपडेट हो जाए, लेकिन पहले ऐसा कवर था एक साल पहले। तो ये कवर आप सब लोगों को देखने के लिए मिलेगा, किसका, इलेवंथ क्लास के लिए। ट्वेल्थ क्लास के लिए वहीं पर बात कर ली जाए तो रेफरेंस बुक के तौर पर मैक्रो Economics के लिए again T R Jain sir की किताब और इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए भी आप T R Jain sir and V K Ohri sir की किताब को फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप सब लोगों को इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए एनसीईआरटी को जरूर फॉलो करना चाहिए, यानी कि यहां पर जो इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की जो किताब है ये, ये जो होनी चाहिए आपकी सपोर्टिव होनी चाहिए, सपोर्टिव एलिमेंट के तौर पर इसका रोल रहना चाहिए। मेन एम्फेसाइज जो है वो एनसीईआरटी के ऊपर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि एनसीईआरटी से ही आपके पेपर के अंदर डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्वेश्चंस को पूछा जाता है, इसलिए एनसीईआरटी के ऊपर ज्यादा फोकस करिए। किसके अंदर, इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर। मैक्रो Economics के अंदर आप सब लोग फॉलो कर सकते हैं किसको, इस बुक को ही ज्यादा बेहतर और डिटेल्ड एनालिसिस के लिए। इसके साथ में अगर आप संदीप गर्ग सर की किताब को फॉलो करते हैं तो वो किताब भी बहुत अच्छी है, उसको भी फॉलो किया जा सकता है, लेकिन मेरी तरफ से ज़्यादा रिकमेंडेशन इस किताब को रहेगी, ठीक है। तो ये वीडियो थी आप सब लोगों के लिए जहां पर मैंने आप सब लोगों के साथ में रेफरेंसेस को शेयर किया। अब बता देता हूं कि Commerce अड्डा किस तरह से आप लोग की मदद करने वाला है। तो Commerce अड्डा पे अगर आप पहली बार इस वीडियो के थ्रू आने लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि इस चैनल पर आप सब लोगों को मिलता है सबसे बेहतरीन कंटेंट आपके सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज और साथ ही साथ में आपके सीयूटी पेपर के अकॉर्डिंग भी हम लोग यहाँ पर चीज़ों को पढ़ाते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और इसी तरह की वीडियो के लिए जुड़े रहिएगा आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं आप सब लोगों के आप सब लोगों के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।